और बड़ी कबर आपको बता दे किसान आंदोलन को लेकर दिल्ली सीमा के सभी मार्ग अब खुल रहे हैं जी हाँ सुबह गाजीपूर सीमा से पुलिस ने वो बैरिकेडिंग और बैरियर हटाने का काम शुरू कर दिया है जो किसानों को रोकने के लिए लगाए गए थे सड़क अब खोल दे जाएगी जो किसान नेता है कब से आप यहां पर बैठे हुए सर कितने महीने हो गया जारा महीने हो गया पुलिस बैरिकेड हटा रही है तो आप क्या रास्ता खुलने जाएंगे जिली जाएंगे आपने फसल बेचेंगे मंगाओंगे आज के एंगे यह उमीद की जा रही है कि यह रास्ता खुल जाएगा रास्ते दो खुलने चाहिए तो जो आप लोग रास्ते तो खुलने चाहिए जब रास्ते खुलने जब बता देंगे तो वह बुलिस बैरिकेट है अभी तो आभी कोई पूलिस की बातचीट वी या हमारी कोई कोई नहीं हुई यह कहा गया तीते टोप्म कोट कि और से लिसरा पशरक है रास्ता नहीं रूका जा जा सकता है पता देगे देदेगे जवाब पचल भी तो बेच सके परदार मंतिर ने का आगा पणी बचल कहीं बेच लो मारी बचल पारलेमेंट पर विग्राइवी दान जाओंगे अंब भी ऐसी रास्तों से जाएंगे टेक्टर लेका कोई अधिकारियों से बाचीत नहीं हुए आद कह के बात करें जो जो सड़क उपर शंठ से एक रसागों पंप करnia पतभाँ आको गाड़ी चले जाएंगी जब बताईंगे अमसा Eciliac सब्सक्राइब कर रहा है तो यह किसान नेताओं से भी कोई बातचीत हुई है हम लोगों को जैसे आदेश आ है रास्ता खुलने की कोई उमीद है यहां बिल्कुल रास्ता खुलने की बिल्कुल उमीद है इसलिए हम लोग बारिकेट्स रिमोट कर रहे हैं गाजियाबाद पुलिस से भी बातचीत हुई है कोडिनेशन में है तो आप देख सकते हैं यहां पर दिल्ली पुलिस ने अपने बेरिकेट्स हाटाने शुरू कर दिये हैं और पुलिस का यह कहना है कि रास्ता खुलने की पूरी उमीद है पुलिस ने कई लेर की यहां से आप देखे जहां पर हम इस वक्त खड़े हैं यहीं से बेरिकेटिंग शुरू थी और आगे आप देखें सामने जहां तक पुलिस आफिसर्स नजरा रहे हैं वहां तक बेरिकेटिंग की जिसमें लोहे की बेरिकेटिंग कंटी ले तार ये सब कुछ था अब ये धीरे धीरे यहां से देखे हट गया है अब यहां पर तीन लेयर के ये जो आपको सिमेंट के ब्लॉक नजर आ रहे हैं उसके बाद लोहे की बैरिकेटिंग और कंटी देता है इसके बाद आगे किसान बैठे हुए हमने जब राकेश टिकैंजी से पूछा कि क्या अब आप लोग यहां से हटेंगे क्योंकि वहां से पूलिस अपनी बैरिकेटिंग हटा रही है तो इस बाद का कोई सीधा जवाब उन्होंने लेगिया उन्होंने कहा कि रास्ता खुल गया है तो अब वो धान भेचने के लिए आगे जाएंगे पार्लियमेंट जाएंगे और व के थोड़ी दूरी पर किसानों के तमाम टेंट लगे हुए है और वो हटेंगे या नहीं हटेंगे यह स्थिति अभी साफ नहीं है शेता बिल्कुल बहुत-बहुत शुक्रिया आपका हेमाश य memo टमाम जानकारी के ली आगे बीए और एक छोटी स ब्रेक के लिए बहुत आ झाल